आ गई आप, आप ही की याद आ रही थी।
तो स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Neha Dhiman. तो आज मैं आपको कराऊंगी udaipur की सैर थोड़ी सी, बाकी कल कराऊंगी। तो ये देख लो भाई, udaipur शाम को ही पहुंच गई थी मैं, लेकिन आप सबने मुझे इतने मैसेज किए थे कि आप लेक पैलेस होटल में जरूर जाना, तो मैं वहां पे गई धक्के खाती हुई, लेकिन वहां से गाड़ी हमें थोड़ी सी दूर खड़ी करनी पड़ रही थी, इस वजह से मैंने ये वाला होटल ढूंढा और मैं इसी में आई। तो मैं खाने का ऑर्डर दे के ऊपर पहुंच चुकी हूँ ताकि मैं इतना व्लॉग के लिए वीडियो बना लूँ, क्योंकि नज़ारा बहुत ही ज़बरदस्त दिख रहा था। इस लड़की को आपको बार बार देखने को मौका मिलेगा क्योंकि ये मेरी वीडियो के सामने आई जा रही थी। देखो कभी अपना हाथ लेके आ रही है, कभी अपना मुँह लेके आ रही है। बाल इसने बांध रखे हैं फिर भी उड़ रहे हैं। कैसे बाल बांध रखे हैं भाई तूने, हैं? ये देखो नज़ारा देखो तुम, इस कन्या से बिल्कुल ध्यान हटा लो, लड़की पे ध्यान नहीं देना बिल्कुल भी। ये देखो कितना सुंदर नज़ारा, खूबसूरत। यहाँ पे बैठ के खाना खाएंगे अभी, लेकिन पहले वीडियो देख लो। अच्छा लग रहा है? अच्छा लगेगा ही, मैंने पसंद जो किया था ये अपने लिए ही किया था क्योंकि मैं आई हूँ यहाँ पे। तो ये देखो फिर आ गई अपना मुंह उठा के। क्या देखे भाई इसमें, हैं? क्या देखें? नहीं क्या देखें इसमें, बत्ती सी दिखा रही है अपनी, बाल बांध रख के फिर भी उड़े जा रहे, बाल ही नहीं बांधने आते इसको। अब इसने खाना खा लिया, फिर मैंने मैं जा रही अपने रूम में। अब मैं चाय जरूर पीऊंगी, चाय के बिना मुझे नींद नहीं आती, पता नहीं मुझे क्या दिक्कत है, मैं रात को चाय जरूर पीती हूँ। तो चाय पी के मैं सो चुकी थी और मैंने सुबह पाँच बजे का अलार्म लगाया था क्योंकि मैं भी यहाँ पे रात को पहुंची थी, तो मुझे देखना था मेरी बालकनी से बाहर का नज़ारा कैसा दिखेगा और मुझे उसकी वीडियो बनानी थी क्योंकि मैं सोच रही थी कि मैं इसका व्लॉग भी डाल दूंगी। तो मैंने पाँच बजे का अलार्म लगा के उठी स्पेशल इस वीडियो के लिए, इस नज़ारे को देखने के लिए। और पैसे तो पूरे करने ही है ना यार कमरे के। देखो अब ये देख लो, अच्छा लग रहा है, अच्छा है ये। मैंने मतलब, और मैं इसको पूरे को ज़्यादा घूम भी नहीं पाई, वरना तो मैं और वीडियो बनाती, लेकिन ये है कि बालकनी का फ़ायदा हुआ, सब कुछ यहाँ से दिख रहा था। अब ये देख लो, ये फिर आ गई, ये मेरे कमरे में भी आ गई, इसको और कुछ काम नहीं है। आएगी अपनी बत्ती सी दिखाएगी, यहाँ पे देख जीप दिखाएगी, बस मुंह बनवा लो इससे दुनिया भर के। अब फिर मैं दोबारा उठ गई थी दूसरे अलार्म पे, जो मेरे काम का अलार्म था, क्योंकि अब मैं रेडी होऊंगी, उसके बाद मुझे काम पे जाना है क्योंकि मैं यहाँ पे शूट के लिए आई थी। अब ये देख लो धूप निकलने के बाद का नज़ारा कितना प्यारा लग रहा है ना। अब ये रोशनी में दिख रहा है। देखो मैंने दो दो नज़ारे दिखाए, दो दो अलार्म लगाए थे। सुबह पाँच बजे उठी मैं इस नज़ारे को देखने के लिए, पहले वाले को और ये बाद वाला। ये देखो मैडम जी नहा रही हैं स्विमिंग कॉस्ट्यूम में, ज़्यादा मैंने दिखाया नहीं, किसी को ज़्यादा दिखाना नहीं चाहिए। ये फिर आ गई, देखो स्माइल देखो इसकी, बस बैठ गई चाय बना के। हाँ हाँ अंगड़ाइयाँ तोड़ रही है, अब चाय पी रही है, अब बस भाई मौज हो रही है इसकी, पूरे पैसे पूरे कर रही है कमरे के। सोफे पे बैठी है, कभी बेड पे बैठेगी, कभी बालकनी में जाएगी। आ हा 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 देखो देखो, आए आए मजे देखो कितने ले रही है ये। <laughs> और देखो चाय पी के नाश्ता मंगा लिया, <laughs> देख रहे हो नाश्ता आ चुका है। बहुत सारा तामझाम, कांटे चम्मच, पता नहीं नाश्ते में वैसे कांटे का क्या काम है, क्यों लेके आई ये पता नहीं, शो के लिए लाए होंगे। कटोरी रख ली, ये है छोले की सब्जी और ये है भटूरे।
आ हा हा, एक प्लेट में वैसे दो आते हैं, इन्होंने चार दिए थे। तो अभी ये अचार है, खाओ ना खाओ प्लेट में तो सजाएंगे ही। देखो पैसे पूरे पूरे करो एकदम खाने के। अब ये सब्जी डाल लेते हैं कटोरी में, सब्जी डाल लिया, अचार सजा लिया, प्याज भी ले लिया, नींबू भी ले लिया, भटूरा भी रख लिया। चलो अब कैमरा ले लो दूसरे मोबाइल में बेटे, क्योंकि राइट हैंड से खाना आपको। चलो हाँ जी, अब भटूरा तोड़ो। वैसे मैं एक ही हाथ से रोटी तोड़ती हूँ हमेशा, राइट हैंड से ही, मैं लेफ्ट हैंड कभी भी गंदा नहीं करती खाना खाते हुए, ये मेरी आदत है और बचपन से है। अब ये देखो तोड़ लिया, अचार नहीं लगाया मैंने, आग लग रही है खाने के, सीधा मुंह में जाएगा बस छोला डाल के। ये देखो, चलो बेटे डाल लिया तैयार। चलो अब मुंह खोलो, करो मुंह खोल, आगर खा ले। चलो बता कैसा लग रहा है खा के, अच्छा लगा? हाँ अच्छा लगा इसको। अभी और खाएगी देखना, अभी ये इसको खा लेगी। हाँ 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 मजे आ रहे हैं। ये देखो भाई मैं रेडी हो गई हूँ, मैं यहाँ पे शूट के लिए आई थी। अभी मेरा यहाँ पे बहुत दिन का शूट है, तो मैं वो ख़त्म करने के बाद फिर मैं जाऊंगी घूमी घूमी करने, क्योंकि टीम के लोग ना बड़े आलसी होते हैं, घूमने वूमने जाते नहीं है। मैं लास्ट टाइम वृंदावन गई थी, वहाँ पे भी मैं जैसी मुझे टाइम लगता था मैं अकेले घूमने निकल जाती थी, अकेले शॉपिंग करके आती थी। तो मेरी आदत है, मैं जहाँ भी काम पे जाती हूँ तो मैं सब पता कर लेती हूँ सबसे पूछ पूछ के, और फिर मैं घूमने चली जाती हूँ। तो यहाँ पे मैं मेरा काम खत्म होने के बाद अब मुझे देखो, तो आज मैं जा रही हूँ फाइनली घूमने, क्योंकि आज मुझे टाइम मिल चुका है घूमने का। देख रहे हो चेहरे पे स्माइल देख रहे हो घूमने की, मतलब एक अलग ही लेवल की स्माइल होती है। लोगों को घूमने का शौक ही नहीं है, मेरे को बहुत शौक है। और मुझे मतलब मैं किससे पूछती भी नहीं हूँ, मैं जस्ट बोल देती हूँ कि मैं बाहर जा रही हूँ और मैं घूम के आ जाती हूँ। मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ शूट पे जब भी जाती हूँ। तो काम हो गया, चलो ठीक है, अभी सुबह बाहर का आनंद लो, नज़ारा लो। देखो हाँ हाँ मज़ा आ रहा है। ये देखो शीशे में देख लो भैया, शीशे में, आय हाय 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 हाय, फूलों वाली चप्पल मेरी। बस इस नज़ारे को देख के तो ऐसा मन हो रहा था कि पाँच छः दिन आप यहाँ पे आराम से रेस्ट कर सकते हो। मतलब जब भी चिल गिल करना हो ना, रूम इतना अच्छा था और बाहर का बालकनी का नज़ारा, होए होए होए। अब मैं रूम से निकल चुकी हूँ क्योंकि मैं जा रही हूँ घूमी घूमी करने, किसी को ज़्यादा रोक टोक करनी नहीं चाहिए, वरना फिर कोई कोई ना कोई काम बोल देगा, मेरा घूमना रह जाएगा। तो ये देखो भैया होटल देख रहे हो क्या ज़बरदस्त, मतलब आए हाय ये पैड़ियाँ, मतलब मज़ा आ गया मुझे देख के। स्टेयर्स बोलते हो ना अंग्रेज तुम तो, हम तो पैड़ियाँ बोलते हैं हरियाणा में। तो ये रही रिसेप्शन। अब मैं यहाँ से निकल रही हूँ बाहर क्योंकि मैं जा रही हूँ घूमे घूमे करने। साथ में एक भैया को ले लो और जाओ घूमने। टीम के लोग ऐसी तैसी में जाओ, नहीं घूमना किसी को। मैं ज़्यादा किसी की खुशामतें करती नहीं हूँ, मेरी आदत यही है, मैं जाती हूँ अपना घूम के। ये रहा होटल का बाहर का व्यू, मैं आपको दिखा देती हूँ, मैंने नहीं दिखाया था। तो मैं यहाँ पे आई हूँ pichola lake पे, क्योंकि एक लेक मेरे होटल के पास में ही थी, लेकिन वहाँ पे ना साइड पे ऐसा कुछ था नहीं एक्सटीरियर में ना, बहुत ऐसे महल वहल से। तो मुझे महल देखने का बड़ा क्रेज़ था कि मैं udaipur आई हूँ तो महल देखूँ, क्योंकि मैं फर्स्ट टाइम गई थी उधर Rajasthan घूमने।
तो ये मैंने पकौड़े भी लिए थे, तो मेरे एक हाथ में पकौड़े थे और एक हाथ से मैं खा रही थी, तो मैं उसकी वीडियो नहीं बना पाई, लेकिन स्वाद बहुत थे यार पकौड़े मतलब, और चाय भी बहुत स्वाद थी और मैं स्वाद लेके पी भी रही हूँ, देख सकते हो आप। तो ये मैं आपको दिखा देती हूँ पिचोला झील कि ये कैसी लग रही थी। तो अभी तो मैंने पकौड़े खा लिए और चाय पी ली थी, तो मैं इसलिए यहाँ पे खड़ी थी। चाय पीते पीते मैंने सोचा थोड़ी सी वीडियो बना के दिखा दूंगी तुमको कि कैसी लगेगी यहाँ से झील। तो अभी मैं यहाँ से जाऊँगी, फिर मैं टिकट लूँगी। यहाँ पे मैंने पता किया दो तरह की किश्ती है। तो ये देखो, ये ग्रीन वाला इन्होंने पुल बना रखा है, इस पे से जाएंगे और आगे किश्तियाँ खड़ी है उसमें जाके बैठ जाएंगे, ये सिस्टम है। तो यहाँ से मैंने टिकट ले ली है पीछे से और मैं जा रही हूँ। अकेले घूमो ना तो सब लोग देखते रहते हैं कि अकेली कहाँ जा रही है। <laughs> तो मैंने टिकट ले ली है और मैं यहाँ से जा रही हूँ उस ब्रिज से जो मैंने आपको अभी दिखाया था। तो उसके बाद वहाँ पे जाके शिप पे बैठ जाऊँगी। और यहाँ पे बारिश आनी हल्की हल्की स्टार्ट हो चुकी है। अब देखो बारिश आ गई, मैं किश्ती के अंदर बैठ चुकी हूँ आके, क्योंकि बहुत सारे लोग थे, मैं लोगों को ज़्यादा वीडियो में लेती नहीं हूँ। इस पुल से मैं आई हूँ देखो हरे वाले से, और इधर से आके मैं ऐसे यहाँ पे किश्ती पे बैठ गई हूँ। तो इन्होंने बोला कि ये जो लाइफ जैकेट है ये आप लोग पहन लो, क्योंकि किश्ती पलट भी सकती है, because हवा बहुत तेज़ चल रही थी और बारिश आ गई थी। तो मैं डर भी गई थी क्योंकि मुझे स्विमिंग नहीं आती है, तो डर लगता ही है भैया, काला पानी वैसे था, पता लगे नीचे गिर गए इतने में मगरमच्छ वगैरह ही कुछ खा जे, पता भी नहीं था कि कैसा होगा, ऊपर से मुझे बचाएगा भी कौन, अकेले घूमो तो ये भी टेंशन रहती है। जो भैया गाड़ी चला के आए थे वो तो आए ही नहीं, तो मैं अकेली घूम रही हूँ, देख लो मुझे। हाँ यहाँ पे हालांकि शिप में बैठी थी एक फैमिली। तो ये देखो बारिश आ चुकी है, दिख रही है कितनी प्यारी लग रही है ना, मतलब मज़ा बहुत आ रहा था और हवा भी बहुत तेज़ चल चुकी थी। अभी बस मैं वेट कर रही थी कि शिप कब चले, लेकिन फिर उन्होंने बोला कि ये जैकेट पहननी ज़रूरी है, तो मैंने पहन ली इसको। और पहन के ऐसी खुश हो रही है, फिर बत्ती सी दिखा रही है ये इसको, और कुछ काम ही नहीं है, बोलती है नहीं कुछ वीडियो में। यार इतने लोग बैठे होते हैं सबके सामने बोलो वीडियो बनाओ तो भी घूरते रहते हैं, बोलो तो फिर और घूरेंगे। ये देख लो मेरा हाथ पकड़ लो, देखो कितने सुंदर आता है, कोई पकड़ने वाला ही नहीं है बस, कमीने कहीं के। तो ये देख लो, तो मैं इस शिप की मैंने ज़्यादा वीडियो काटी नहीं है, ऑलमोस्ट मैंने बनाई है, क्योंकि अकेले बंदे करेगा भी क्या, वीडियो ही बनाएगा वो और क्या करेगा। तो मैंने कहा चलो तुम्हें दिखा दूंगी। तो इसमें मैंने कुछ भी काटा नहीं है, आपको ऐसा लगेगा कि किश्ती में आप बैठे हो और आपको पूरी सैर कराई जा रही है। तो ये किश्ती क्या करती है ना, इस झील के चारों तरफ चक्कर लगवा के आती है। तो मैंने इनसे पूछा था, तो ये बीच में ना कुछ टेम्पल वेम्पल कुछ था ऐसा, तो मैंने कहा यहाँ पे नहीं लेके जाते। तो ये कहते हैं कि अगर इस झील के किनारे पे किसी होटल में आप रुकोगे ना तो फिर वो लोग लेके जाएंगे, ऐसा इन्होंने मुझे बताया। तो लेकिन मैं तो दूसरी, एक दूसरी झील थी, मैं तो उस वाले होटल पे रुकी हुई थी। इस वाले का तो मैंने घूमने के लिए पता किया था कि यहाँ पे पैलेस कहाँ पे है, क्योंकि मुझे महल देखना था कि पुराने टाइम में कैसा होता था। उसका व्लॉग भी मैं डालूंगी, ये व्लॉग लंबा हो जा रहा था इसलिए इसमें नहीं डाला उसको, तो इसका व्लॉग मैं कल या परसों डाल दूंगी महल का। तो देखो मैं यूँ घूमने, ये शिप चली गई साइड पे, अब इसको देखेंगे। ये मुझे देखना था, ये जहाँ पे मैं रुकी हुई हूँ ना वहाँ पे ऐसा नहीं है झील के साइड पे, तो इसको देखने के लिए मैं यहाँ पिचोला झील पे आई हूँ। pichola lake बोलते हैं वहाँ पे सब। झील भी ठीक ही है, इंग्लिश हिंदी का ही फ़र्क है, समझ तो जाओगे ही, तुम समझदार हो।
ये देखो, मतलब इतना मज़ा आ रहा था ना मुझे देख के, क्योंकि मैंने तो Rajasthan पहली बार देखा है। मैं हिमाचल में पूरा घूमी हूँ लेकिन Rajasthan पहली बार गई थी। और ये देखो, और अकेले घूमने का जो मज़ा है ना, जो मर्जी खाओ, जो मर्जी पियो, जहाँ मर्जी बैठो, कोई कुछ कहने वाला नहीं है आपको। और मुझे तो बड़ा मज़ा आता है, मैं जहाँ भी जाती हूँ शूट पे तो मैं वहाँ पे अकेले निकल जाती हूँ घूमने, जब भी मुझे टाइम मिलता है। तो ये तभी का व्लॉग है। ये देखो, लग रहा है ना आपको कि आप भी किश्ती में बैठे हो और किश्ती चल रही है ना, तो मैंने, क्योंकि मैंने जो मैं देख रही थी उसी की वीडियो बनाई है, तो आपको ऐसा ही लगेगा बिल्कुल कि आप ही किश्ती में बैठे हो और आप चल रहे हो। और ये इतना बड़ा था ना देखो, और किश्ती बहुत स्पीड में चल रही है, ऐसा नहीं है कि बोट बहुत आराम से चल रही है। देख सकते हो आप, इसमें कुछ भी मैंने इफेक्ट नहीं डाला, ना स्लो की है ना फास्ट की है, एकदम नॉर्मल है जैसा शूट की थी। और ये देखो, ये जो बना हुआ है इतना लंबा, इतने बड़ी जगह में बना हुआ है ना ये, देखो इसको जरा। अब चलते जाएंगे चलते जाएंगे, लेकिन ये क्रॉस ही नहीं हो रहा, बहुत टाइम पता है। और बारिश देखो, बारिश आ रही है और सारी बारिश मेरे ऊपर गिर रही थी, मेरे मोबाइल पे गिर रही थी, और सब लोग देख रहे थे कि ये बेवकूफ़ है, इतनी बारिश में भी मोबाइल लेके वीडियो बना रही है। और मैं कोने पे बैठी हुई थी वीडियो बनाने के लिए। <laughs> सब लोग बोल रहे थे, इसलिए मैंने उनकी वॉइस कट कर दी है, क्योंकि बहुत चिल्लम चिल्ली हो रही थी एकदम सब्जी मंडी की तरह। I think वो लोग भी पहली बार ही घूमने आए थे, कोई फैमिली थी, कोई मामा वामा सब लोग थे, बच्चे थे उनके, तो सब लोग बहुत चिल्ला रहे थे, इस वजह से मैंने वॉइस बंद की है। अदरवाइज मैं उनकी वॉइस डाल देती, लेकिन फिर आपको मज़ा नहीं आता देखने में ना, तो आप कहते कि मतलब कान ही फट गए हमारे, तो इतनी तेज़ आवाज़ में वो बच्चे बोल रहे थे, इस वजह से मैंने वो वॉइस बंद कर दी। तो इसलिए आप ऐसे ही देख लो, ऐसे ही ज़्यादा मज़ा आएगा। ये देखो बोट घूम गई है क्योंकि इसने हमें वो दिखा दिया। तो यहाँ पे चार पांच चीज़ें थी जहाँ पे ये हमें घुमा रही थी। और देखो मैं पता करके पहुँच ही जाती हूँ घूमने की जगह। मेरे को घूमने का इतना शौक है ना, मुझे नहीं लगता किसी को होगा। और ये देख फिर आ गई अपनी बत्ती सी दिखा रही है, ये देखो भाई साहब इसको क्या क्या करें भाई हम इसको देख के, नहीं क्या करें हम तेरे को देख के भाई, क्या देखें इसमें, तेरा मुंह बनाया हुआ देखें कि तेरी स्माइल देखें, बाल देखें तेरे ये जो गिल्ले हो गए बारिश में, क्या देखें भाई। ये देखो नाक पे बार-, बारिश का पानी गिर रहा है इसके। मेरे पास जो दुपट्टा था, आपको पता है मैं वाइट या ब्लैक दुपट्टा हमेशा लेके चलती हूँ, तो वो भी मेरा गीला होने से मैंने बचाया हुआ था, क्योंकि इनकी बहुत सारी जो ये लाइफ जैकेट थी ना, तो ये ऐसी पड़ी हुई थी, बारिश इतनी तेज़ आ रही थी तो मैंने उनके नीचे अपना दुपट्टा रख दिया ताकि मेरा दुपट्टा गीला ना हो, क्योंकि जब यहाँ से उठे ना तो पूरा मैंने जो लोअर पहना हुआ था वो पूरा गीला हो गया था। और मतलब आप सोच सकते हो कहाँ से गीला हुआ होगा, तो कोई देखेगा तो क्या ही सोचेगा, क्योंकि बारिश कभी हो रही थी कभी रुक रही थी, तो पूरा तो गीला नहीं हुआ वो, एक लेफ्ट वाली पूरी टांग गीली हो गई उसकी, बीच में से गीला हो गया और एक साइड से सूखा था, तो बहुत बड़ी अजीब तरीके से गीला हुआ, बहुत ही अजीब लग रहा था पता है। तो वो दुपट्टा काम आया उस टाइम पे। अब ये देखो ये क्या माजरा है, ये, ये दूसरा माजरा है भाई। ये कुछ सिस्टम था यहाँ पे, वो बोले कि अगर इसी साइड कहीं होटल में रुकोगे तो वो दिखाते हैं, ऐसा कुछ था। पीछे एक घाट भी गया जहाँ पे सब लोग नहा रहे थे, नहाई तो मैं नहीं झील में। ये देखो ये नया जुगाड़मेंट है, अच्छा लग रहा है ना, मतलब बहुत ही ब्यूटीफुल है यार udaipur. सब लोग पूछ रहे थे आपको कैसा लगा, मतलब एकदम रॉयल सिटी है, बहुत मज़ा आया देख के ना, बहुत मज़ा आया। लेकिन वीडियो बनानी ना कई बार मुश्किल हो जाती है, कभी कोई अपना हाथ लेके आता है, कभी अपना मुंह लेके आता है बीच में। और मेरा आपको पता है कि मैं किसी को भी लेती नहीं हूँ ईजिली वीडियो के अंदर, क्योंकि फिर अच्छा नहीं लगता, कल को बंदा बोले यार मुझे ले लिया तुमने वीडियो में। ऐसे लोग ना बिना बताए वीडियो बना देते हैं, तो कभी भी किसी को पूछे बिना वीडियो नहीं बनानी चाहिए उसकी कि भाई तुझे ले लें वीडियो में ना लें। तो बोट चलती जा रही है, बारिश भी चलती जा रही है, लेकिन हालांकि वीडियो अच्छी बन गई। मुझे लग रहा था कि पता नहीं वीडियो कैसी आएगी, because बारिश बहुत तेज़ पड़ रही थी मेरे ऊपर। तो जैसे ही इसकी किश्ती की डायरेक्शन चेंज हुई ना, तो फिर थोड़ी सी बारिश मुझे लग, लगनी कम हुई, फिर जैसे ही चेंज हुई फिर और ज़्यादा हवा के साथ और ज़्यादा लगने लगी। तो ऐसे चक्कर पड़ रहा था बहुत ज़्यादा। तो अभी हम जा रहे हैं आगे। आगे ना कुछ इन्होंने वो भी बना रखा था ऊपर, आ, रोप का कोई रास्ता बना रखा था, ऐसे रस्सी पे नहीं लटक के जाती ट्रॉली, तो वहाँ पे कोई मंदिर था, लेकिन मैं वहाँ पे नहीं जा पाई क्योंकि मेरे पास उतना टाइम नहीं था घूमने का। तो मैं यहाँ झील पे ही मुझे बहुत टाइम लग गया, और बारिश में मैंने बताया आपको मेरे कपड़े भी गीले हो गए थे। अब यहाँ पे चलते जा रहे हैं, वो देखो वो जो आगे जा रही है ना वो छोटे वाली किश्ती है, और मैं जिसमें बैठी हूँ वो बड़े वाली किश्ती में बैठी थी। पता नहीं क्यों मेरे को उन्होंने बोला कि बोट पलट भी सकती है, मैंने कहा भाई कोई पलट वलट ना जाए, छोटे वाली जल्दी ना पलट जाए। <laughs> लेकिन फिर मैं जब बड़ी में बैठ गई तो मुझे लगा पलट तो बड़ी भी सकती है, कहीं बड़ी ना जल्दी पलट जाए। लेकिन हालांकि ऐसा कुछ भी हुआ नहीं, किश्ती नहीं पलटी, मैं सही सलामत जैसे गई थी वैसे ही आ गई थी। ये देखो, ये जो ऐसी चीज़ें हैं ना ये और कहीं नहीं मिलने वाली, जो ये udaipur में मुझे देखी है ना ये महल, महल का तो मुझे इतना क्रेज़ था ना मैं बता नहीं सकती। लेकिन मैं इसके बाद महल जाके ही गई हूँ, इसके बाद मैं महल भी गई हूँ, लेकिन ये व्लॉग बड़ा हो जाएगा तो इसमें महल नहीं है, अगले वाले व्लॉग में दिखाऊंगी महल। बहुत अच्छा था, बहुत ही अच्छा, ये भी बहुत अच्छा लगा मुझे। इसी को देखने तो आई थी मैं लेक में, इसी को देखने के लिए तो अपना पजामा गीला करवाया मैंने बारिश में, इसी को देखने के लिए तो। ये देखो अभी हम जा रहे हैं यहाँ से, इसने हमें घुमा दिया है ऑलमोस्ट हमें किश्ती ने, तो ये हमें वापस लेके जा रही है जहाँ से इसने हमें उठाया था। तो ये पीछे देख रहे हो आप कितनी बड़ी दीवार सी दिख रही है, ये है वो वाला टेम्पल ना जहाँ पे ऐसे रोप वोप से कुछ जाते हैं, यहाँ पे कुछ था ऐसा सिस्टम, लेकिन मैं नहीं जा पाई। कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम। जितना घूमी हूँ उतना भी मैं ही घूम ली, बाकी तो सब आलसी लोग हैं, किसी को कुछ नहीं पता घूमने का, सब बेकार हैं लोग। अब कुछ लोग कहेंगे आप सबको बेकार ही बोलते हो, मैं उनको अपने टीम वालों को बोल रही हूँ, तुम्हें नहीं बोल रही, बस वो व्लॉग ना देख लें <laughs> क्या मैं बेकार बोल रही है। <laughs> और मैं किसी को बताती भी नहीं हूँ कि मैं कहाँ घूम के आई थी। वो जो पीछे आपको दिख रहा है ना वो भी कुछ है, ये देखो, हाँ ये है वो चीज़ जहाँ पे बोल रहे थे कि अगर आप यहीं साइड पे रुकोगे ना तो होटल वाले ही लेके जाएंगे यहाँ से आपको किश्ती में अपनी। भाई तुम ले जाओ, तुम भी तो घुमा ही रहे हो, घुमाए नहीं इन्होंने मुझे, इसके अंदर लेके ही नहीं गए। बताओ, ऐसे ही आना पड़ा बाहर से देख के। चलो कोई बात नहीं, झील में घूमने का भी अपना मज़ा है भाई। जब मैं udaipur पहुंची थी तो ना मुझे किसी ने बोला था वहाँ पे कि जो आपको udaipur में देखने को मिलेगा ना वो कहीं नहीं मिलेगा। और मैं बता सकती हूँ जितना मैं अभी तक घूमी हूँ ना, यहाँ की रॉयल्टी अलग ही है, यहाँ की जो चीज़ें हैं एकदम अलग ही हैं। मज़ा आ गया देख के udaipur. सब आप लोग पूछ रहे थे ना कैसा लगा, मुझे बहुत अच्छा लगा, लेकिन मेरा मन है कि मैं दोबारा जाऊँ, मेरा जो जो रह गया घूमना वो भी घुमाऊँ। लेकिन हालांकि मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरी महल देखना था और ये झील देखनी थी, ये दोनों मैंने देख ली। तो जो मैं चाहती हूँ वो तो मैं कर ही लेती हूँ, चाहे मैं जैसे भी करूँ। देख लो वो तो मैंने कर ही लिया। ऐसे तो बहुत ख़राब हूँ मैं, और अलग भी तो हूँ ना सबसे, मेरे जैसा कोई नहीं है। <laughs> तो अभी इन्होंने किश्ती वापस घुमा ली है, जहाँ से उठाया था वहाँ पे हमें छोड़ देंगे ये। तो इसके बाद प्लानिंग है मेरी महल देखने की, जो इस व्लॉग में नहीं है वो अगले व्लॉग में आएगा, मे बी संडे अपलोड कर दूँ मैं उसको। और देखो फिर आ गई, आंखें मटका रही है, कभी मुंह दिखा रही है, बत्ती दिखा रही है, क्या देखें हम इसमें, हैं? ये देखो कितनी गंभीर होकर देखती है, नाक चढ़ाएगी, मुंह बनाएगी, बस देखते रहे हम तुझे, प्यार हो जाएगा, हम ऐसे ही देखते रहेंगे तो तेरे को। <laughs> स्माइल देखो इसकी। <laughs> तो मुझे झील में घूम के बहुत मज़ा आया। और अब मैं जा रही हूँ यहाँ से झील से वापस। और आ, ये मेरा हाथ है जो अभी तक किसी ने पकड़ा नहीं है। देखो मैंने पूरा झील का चक्कर लगा लिया, किसी ने मेरा हाथ नहीं पकड़ा। अब मैं खुश हो रही हूँ कि मैं झील में घूम ली। अब मैं जाऊँगी महल देखने और मैं उसके लिए भी बहुत ज़्यादा खुश हो रही हूँ। मिलते हैं अगले व्लॉग में, battmeeznahoto।